नमस्कार प्यारे बच्चों, welcome, आप सभी का स्वागत है आज के सेशन में। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं एमटीएस, SSC MTS का एग्ज़ाम बच्चों आपका होने वाला है और बेटा एमटीएस के एग्ज़ाम के इन आखिरी दिनों की बेटा मेहनत आपकी बहुत शानदार तरीके में होनी चाहिए। उसी मेहनत को बच्चों साकार करने के लिए, ताकि आप एग्ज़ाम में बहुत अच्छा परफॉर्म कर पाएँ, SSC MTS के प्रीवियस ईयर पेपर का एक एक रीजनिंग का कंप्लीट सेट मैं आपको डेली प्रोवाइड करवा रहा हूँ। आज बच्चों हम आपके लिए SSC MTS का एक बहुत ही शानदार सा पेपर करेंगे। रीजनिंग के पूरे 25 क्वेश्चंस के बारे में बच्चों मैं आपको डिटेल में सारी कहानियां बताने का प्रयास करूंगा। आप हर एक प्रकार के क्वेश्चन को बड़ी ईमानदारी से सॉल्व करने का प्रयास करना। जितने भी बेटा क्वेश्चन आपके सामने आएंगे ठीक प्रकार से उन चीज़ों को सॉल्व करने का कोशिश करना बच्चों। सवाल आपके सबके सामने है बच्चों। पहला क्वेश्चन आज की क्लास का, और ये बात बच्चों मुझे बताने की नीड नहीं है, आप सब जानते हैं कि SSC MTS का लेवल और एग्ज़ाम के कंपैरेटिवली काफ़ी इजी प्रकार का होता है, काफ़ी आसान प्रकार के सवाल आपको देखने को मिलते हैं। सवाल बच्चों आप सबके सामने है, कहानी बेटा आप सबने देख ली है कि कोडिंग डिकोडिंग का ये सवाल है और कोडिंग डिकोडिंग की जानकारियाँ क्या है, इनको एक बार ट्राई कर दीजिए। प्यारे बच्चों, दिल्ली का आपने कोड किया है D E L H I, code किया गया सी डी के जी और एच। केवल इतनी सी बात को देखते ही बेटा आपने समझ लिया कि सर प्रत्येक अक्षर की नंबरिंग में एक एक कम किया हुआ है, कोई ऑल्टरनेट का, कोई वॉवल कॉन्सोनेंट का किसी प्रकार का कोई महत्व नहीं है, सब में आपको एक एक कम करके सवाल दिया गया। Sir nervous N E R V O U S का कोड पूछा है, माइनस एक करेंगे एम, माइनस एक करेंगे डी, माइनस एक कम करेंगे क्यू, माइनस एक करेंगे you, minus एक एन, माइनस एक टी और माइनस एक करेंगे आर. श्योर का भी आपको सेम प्रकार में कोड दिया गया है, तो आपको सारे सवाल चेक करने की नीड नहीं थी। पूछा गया मिलियन का कोड क्या बनेगा, मिलियन का कोड आपको ट्राई करना है। सर एम में एक घटाओगे बारह, एक घटाओगे एच, एक घटाओगे के, आई में एक घटाओगे एच, ओ में एक घटाओगे एन, एन में एक घटाओगे एम। सवाल का उत्तर बनेगा एल एच के के। ऐसा बच्चों एक ही ऑप्शन है। तो ये जानकारियां अपने आप में बहुत आसान होती हैं। अल्फ़ाबेट की नंबरिंग आप सबको याद होनी चाहिए। प्यारे बच्चों, अल्फ़ाबेट की नंबरिंग को समझकर आप अपने इस सवाल का उत्तर ठीक प्रकार से ज्ञात कर सकते हैं। सवाल नंबर दो की बात करते हैं बच्चों, और देखो ये भी कोडिंग डिकोडिंग का सवाल है।
कहने को तो ये कॉमन कोडिंग है, पूरे सवाल को लिखकर सॉल्व करते हैं बच्चे कई, लेकिन आपको इसको लिखकर सॉल्व नहीं करना, क्वेश्चन को आपको माइंड में सॉर्ट आउट करना है। क्या करेंगे आप, देखिए आपको जानकारी दी गई who are you, who are you का कोड दिया हुआ है S U E R E N I K. Sir आपसे मैंने पूछा डेंजरस का कोड क्या है, देखिए आप डायरेक्ट अपने ऑप्शंस को देखिए, हु आर यू में डेंजरस तो नहीं आया, तो उत्तर में S U E R E N I K नहीं हो सकते, तो एस यू ई उत्तर नहीं हो सकता, एन आई के उत्तर नहीं हो सकता। सर उत्तर तो इन दोनों में से एक होगा, ये बात आपको अभी आइडिया हो गई। सर आपने पूछा they is you, they is you, they is you का कोड है P I R E S O R. आपने ये भी समझ लिया कि दे इज यू में डेंजरस नहीं आया तो पी आई भी मेरे सवाल का उत्तर नहीं बनेगा। सर बिना कोई ज़्यादा चिंता किए हम अपने सवाल का उत्तर सी टिक कर देंगे। सी अपने इस सवाल का राइट आंसर बनना चाहिए, सी इस सवाल का सही उत्तर बनना चाहिए। उत्तर कैसे आएगा वो जानकारी समझना बच्चे अर्जेंट काम है आपके लिए। सवाल को तुरंत चेक करना ये आपके लिए इजी टास्क है। हर एक बात कितनी आसान है, सवाल को साथ साथ बनाने का प्रयास कर दीजिए। अगला सवाल बच्चों, देखो ये भी वैसा ही क्वेश्चन है, ये भी सेम प्रकार का सवाल है। रैंडम बॉयज टॉक, कोड किया हुआ है एट थ्री पी। सर इसी में talk too much girls code दिया हुआ है थ्री फोर टू सिक्स। सिंपल सी बात है बच्चों, आपसे पूछा गया कि बताइए उस कोडिंग में टॉक का कोड क्या बनेगा, how can we write talk. बेटा फर्स्ट लाइन में सेकंड लाइन में टॉक वर्ड कॉमन है, कुछ और कॉमन नहीं है, इनमें तीन कॉमन है, तो टॉक का कोड क्या रहा होगा, तीन रहा होगा। एमटीएस के पेपर में कोडिंग डिकोडिंग के सवाल बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिलते हैं, बहुत ज़्यादा सवाल कोडिंग डिकोडिंग के आपको दिए जाते हैं। आपने कोड देखा sir P O K E R, poker का कोड किया हुआ है I D sorry I H D X X करके कोड दिया है सर। उसी प्रकार में fends F A N D S, कोड लिख कर दिया है Y T G W L. Sir उसी भाषा में हमसे ए क्यू बी सी जी का कोड पूछा है, इस कोड को किस प्रकार लिखेंगे, ये कोड आपसे सवाल में डिमांड की गई, इस कोड की बच्चों आपसे बात की गई। प्यारे बच्चों पूरा सवाल आपके लिए बहुत इजी है। अगर आप अपने सवाल में आसपास की नंबरिंग को देख लेते हैं, थोड़ा चीज़ों के बारे में अनुमान लगा पाएंगे। आप नंबरिंग जानते हैं, पी आता है सोलह पे, आई आता है नौ पे, सात माइनस है, पंद्रह और आठ में सात माइनस है, ग्यारह और चार में सात माइनस है, इकतीस में सात घटाओगे चौबीस है। और ये लास्ट वाले में कहानी अलग है बच्चों, लास्ट वाले में गेम खेल दिया, इसमें आपने अठारह में एक्स दिया है क्या? नहीं, के दिया है, सॉरी मैंने गलत लिखा है, सवाल में सब में लॉजिक सेम था, यहाँ पे के दिया है, ये भी सात माइनस है, यहाँ भी जो सात माइनस है, सत्ताईस में सात माइनस है, प्रत्येक अक्षर की नंबरिंग में सात सात माइनस किया गया है सर। तो सत्ताईस में सात घटाओगे बीस, सत्रह में सात घटाओगे दस, अट्ठाईस में सात घटाओगे इक्कीस, उनतीस में सात घटाओगे बाईस और सात में सात घटाओगे जेड। सवाल का उत्तर बनेगा T J U V Z, यानी कि ए ऑप्शन को टिक कर दीजिए। ए आपके सवाल का उत्तर बनना चाहिए। A should be a right answer, A should be a correct answer. सवाल का उत्तर ए बनेगा। जानकारी को इस प्रकार में बनाइए बच्चों, बहुत ही आसान प्रकार का यह सवाल था। पांचवा क्वेश्चन एक और आप सबके सामने, बहुत आसपास के अक्षर मिलते हैं, जब भी कभी इस प्रकार की बात आपको सवाल में मिले तो लॉजिक को ठीक प्रकार से ट्राई करने का प्रयास कीजिए। सोलह और चौदह में दो माइनस है, पंद्रह और तेरह में दो माइनस है, अठारह सोलह में दो माइनस है। सर इस प्रकार देखो सब में दो दो माइनस करके बात बन सकती है। सेम बात कौन से ऑप्शन में है? चौदह बारह में दो माइनस है, यहाँ तीन माइनस है, उत्तर नहीं होगा। ये दो माइनस है, ये दो माइनस है, लास्ट में दो प्लस कर दिया, ये उत्तर नहीं होगा। यहाँ पे दो प्लस कर दिया, नहीं बनेगा सर, उत्तर बनेगा D option M U G E S K. जानकारी बनाओगे देखो दो माइनस है, इक्कीस में दो माइनस है, दो माइनस है, डी आपके सवाल का उत्तर बन गया। दो दो माइनस करके आपको पैटर्न दिया गया था। बेटा ये थोड़ा इस सवाल में मैं आपको चेंज करके दे रहा हूँ, हिंदी थोड़ी इसकी आप लोग चेंज कर लेना, हिंदी को मत लिखो, ये समझो रिंग वो अंगूठी नहीं है, वो तो गूगल से हमने चेंज करा तो बात हो गई।
बेटा ये गेम और उनके खेलने की जगह का सवाल है कि कौन सा गेम कौन सी जगह पे खेला जाता है। क्रिकेट खेलने के लिए हम पिच यूज करते हैं, या यूं कह दीजिए अपोजिट ऑर्डर में कि पिच का यूज क्रिकेट खेलने में होता है, कोर्ट का यूज बैडमिंटन खेलने में होता है, तो रिंग बेटा रेसलिंग के लिए, रेसलिंग के लिए यूज करते हैं, बॉक्सिंग के लिए, तो बॉक्सिंग रिंग में होती है। आपने इस प्रकार का एक देखा होगा, बॉक्सिंग के लिए डिब्बा सा बनाया जाता है जिसके बाहर रस्सियां लपेटी होती हैं, तो वो जो एरिया बनता है उसे रिंग बोलते हैं। बॉक्सिंग खेलने के लिए प्रयुक्त जगह का नाम रिंग होता है। Ring is the correct answer for boxing. तो बॉक्सिंग आपके सवाल का उत्तर बनना चाहिए। ये रीजनिंग का कम और जेके जीएस का ज़्यादा क्वेश्चन है। ऐसे सवालों में जेके जीएस भी काम आता है। प्यारे बच्चों, ये आपके सामने एक एनालॉगी का सेट वाला सवाल दिया है। मैं थोड़ा सवाल को आपको जूम करके दे रहा हूं कि आप ये बता पाएं कि सर ऐसा कौन सा रिलेशन है जो इन दोनों के बीच में भी है, इन दोनों के बीच में भी है। सेम प्रकार का रिलेशन देखना है, सेम प्रकार के रिलेशन की बात करनी है। अगर दोस्तों मैं बड़े-बड़े नंबर देख रहा हूं और इतना बड़ा नंबर भी नहीं है कि मल्टीप्लाई करा होगा, मैंने देखा इन दोनों में ऐड किया हुआ है 54, यहां भी ऐड किया हुआ है 54, यानी कि इनका जो डिफरेंस है बीच का वो कांस्टेंट चल रहा है। अगर मैं अपने ऑप्शंस पे एक बार नज़र मारता हूं, फर्स्ट वाले में ऐड किया हुआ है 34, लेकिन यहां पे 14 में 6 गए 8, 18 ही ऐड किया हुआ है, तो ये उत्तर बन नहीं पाएगा। मेरे को सेम डिफरेंस चाहिए। पहली प्रायोरिटी तो 54 का ही चाहिए, 54 नहीं मिल रहा कोई दिक्कत नहीं है, सेम डिफरेंस चाहिए तब अपना आंसर मान सकता हूं। सर इनमें बावन तो चौवन का डिफरेंस है और इनमें भी चौवन का डिफरेंस है, निसंदेह बी आपके सवाल का उत्तर बनेगा। ये सेम डिफरेंस कहीं आगे नहीं मिलेगा, चौवन चौवन का डिफरेंस दो जगह मिलना चाहिए, ये केवल आपको बी ऑप्शन में मिल रहा है। आप इसमें लॉजिक एवरेज का भी लगा सकते हो, लेकिन अगर आपको यहाँ डिफरेंस 54 का मिल रहा है ना, तो कोशिश करना कि आपके ऑप्शन में भी आपको सेम डिफरेंस मिले, तभी इस लॉजिक को मान पाएंगे, तभी इस बात को समझ पाएंगे। आठवां सवाल एक और ट्राई कर दीजिए बेटा। आठवां क्वेश्चन भी क्वेश्चन एनालॉगी का है, सब लोग बड़ी शिद्दत से इसको ट्राई करना। आपके हिसाब से, आपके कायदे से सवाल का उत्तर क्या बनना चाहिए, तुरंत इस बात को बनाने का प्रयास कर दीजिए। बेटा जल्दबाजी आपसे होनी नहीं चाहिए, सवाल बहुत इजी है, तुरंत इसको सॉल्व करने का प्रयास कर देना सब बच्चे।
कितना ये आसान था। सर मैं कह सकता हूं 16 में तीन माइनस किया है और 22 में पांच माइनस किया है। छह में तीन घटाओगे तीन का मतलब सी, अट्ठाईस में पांच घटाओगे तेईस का मतलब डब्ल्यू, सी डब्ल्यू मिल रहा है ऑप्शन बी में। ये एनालॉगी कह दो, कोडिंग डिकोडिंग कह दो, एक ही बात है, फर्क नहीं पड़ता। सवाल बड़े आसपास के हैं, सवाल बहुत इजी प्रकार के हैं, इनमें किसी बात का डाउट नहीं है बच्चों। ये सवाल बच्चों नंबर बेस दिया गया है, चौंतीस का बारह से रिलेशन, अट्ठाईस का सोलह से, तो किसका रिलेशन पंद्रह से बनना चाहिए? सर आप समझो तीन और चार का गुणा करेंगे बारह बनेगा, दो और आठ का गुणा करेंगे सोलह बनेगा, तो कौन से दो नंबर गुणा करूं कि पंद्रह बन जाए? दो गुणा चार आठ बन रहा है, तीन गुणा दो छह बन रहा है, ये बारह बन रहा है केवल सी। अगर यहाँ पे पैंतीस होता तो मैं तीन गुणा पाँच करके पंद्रह कर सकता हूँ। सवाल के उत्तर इसके कई बन सकते हैं और ऑप्शन के आधार पर आपको कंफर्म हो गया कि सवाल का उत्तर थर्टी फाइव बनेगा। तीन गुणा पाँच करेंगे पैंतीस पंद्रह बनेगा, माफ कीजिए, तो फिफ्टीन के अकॉर्डिंग उत्तर सवाल का क्या आ गया सी। टॉपिक का नाम है एनालॉगी। एनालॉगी का मतलब होता है सादृश्यता, दिखने में एक जैसा, looking wise same, looking wise same की बात आपको दी गई। तुरंत इसे ट्राई कर दीजिए, सवाल बहुत आसान है दोस्तों। इस सीरीज में कोई एक नंबर गलत है, आपको बच्चे केवल रॉन्ग नंबर को फाइंड करना है। उनचास दूना अठानवे, अठानवे दूना एक सौ छियानवे, एक सौ छियानवे का दुगना करेंगे तो ये बन नहीं पाएगा, तीन सौ बानवे बनेगा बच्चे। तीन सौ बानवे का दुगना भी है और इसका दुगना भी है, तो गलती थ्री नाइन्टी फोर में थी, थ्री नाइन्टी फोर की जगह पे थ्री नाइन्टी टू आना चाहिए। रॉन्ग नंबर की बात करोगे थ्री नाइन्टी टू आपके सवाल का उत्तर बनेगा। बस इतनी सी बात को जान लीजिए। एक और सवाल, ये भी दोस्तों, ये क्वेश्चन भी इतने बड़े बड़े नंबर तुम्हें दे रहा है, इतने बड़े बड़े नंबर दे रहा है, इसका मतलब कि कोई ना कोई मल्टीप्लाई की बात ही चल रही है। सर कोई ना कोई सवाल में मल्टीप्लाई का लॉजिक ही दिया जा रहा है। अगर मैं यहां देखता हूं चौदह से तीन, इक्कीस से तीन गुणा है तिरसठ, तिरसठ का आई थिंक ये छह गुणा है, हाँ ये छह गुना है बच्चों, एकदम सही बात है। और ये मेरे हिसाब से नौ गुना भी है। तीन सौ अठहत्तर का चार सौ रिमा छत्तीस सौ बाईस रिमा एक सौ अठानवे कम, सही बात है। तो यहां बच्चों कायदे में एक गुना आना चाहिए, एक गुना तीन फिर छह फिर नौ, यानी तीन की टेबल चल रही है, तीन की टेबल चल रही है, दुगना नहीं, एक गुना नहीं आएगा यार।
तीन की टेबल चल रही है तो तीन गुणा दो, तीन गुणा तीन, तीन गुणा जीरो, तो यहाँ पे आपके लिए नौ गुणा भी है, ये छः गुना भी है, ये तीन गुना भी है। एक बटा तीन, इसको दुगना किया फिर डेढ़ गुना किया। स्टेप क्या लिखे यहाँ पे? गलती तो फोर्टीन में है, ये तो पता लग गई कि फोर्टीन की बजाय कुछ और यहाँ पे आना चाहिए, और आना क्या चाहिए भाई? इनमें अंतर तीन का, इनमें अंतर तीन का, इनमें अंतर तीन का जीरो होना चाहिए, पर जीरो तो बन नहीं पाएगा। मल्टीप्लाई कर रहा है तीन से, छः से और नौ से, ये गुणा कर रहा है तीन बटा दो से, डेढ़, तीन बटा दो, ये गुणा कर रहा है तीन बटा दो से, तीन से, छः से। बेटा एक काम करो, सीरीज का लॉजिक ये मत बनाओ, तुम लॉजिक देखो, ये देखो कि तीन बटा दो यानी कि डेढ़ गुना, डेढ़ का दुगना तीन, तीन का दुगना छः, छः का दुगना बारह आना चाहिए। यानी आखिरी वाले स्टेप में, आखिरी वाले स्टेप में अरे नौ से गुणा करने की बजाय अब बारह से गुणा करने पर फोकस करना। जब बारह से गुणा करोगे तो चौंतीस सौ दो नहीं बन पाएगा। बीच का डिफरेंस हमेशा डबल किया गया। डबल करने की बात आपको समझ में आई कि पहले मैंने डेढ़ गुणा किया, फिर तीन गुना किया, फिर छः गुना किया, फिर नौ किया, तो ऐसे करके आपने इस सीरीज को बनाया। चौंतीस सौ दो में गलती है दोस्तों, चौंतीस सौ दो में गलत है। अगला सवाल ट्राई करना। सवाल नंबर ट्वेल्व है, बारह नंबर सवाल है बच्चों। सवाल अपने आप में बहुत इजी है, सवाल अपने आप में बहुत आसान है। दो चार छः चार दस चार चौदह चार अठारह, सर ये प्लस चार का पैटर्न है। पंद्रह चार घटाओगे, चार घटाओगे, चार घटाओगे, उनतीस में चार घटाओगे पच्चीस, ये माइनस चार का पैटर्न है। चौदह चार अठारह बाईस छब्बीस और डी प्लस चार का पैटर्न है। चार बाईस अठारह चौदह माइनस चार का पैटर्न है। सीरीज चल रही है, एक प्लस चार, एक माइनस चार, प्लस चार, माइनस चार। R Y D N, R Y D N का मतलब सवाल का उत्तर डी आना चाहिए। डी ही आपके सवाल का एकमात्र उत्तर आएगा। बच्चों ये थर्टीन नंबर क्वेश्चन है, बोर्ड मास का सवाल है। और बोर्ड मास के सवाल में तुमको एक बात बोली गई कि मल्टीप्लाई और डिवीजन को चेंज करोगे तो बताओ इक्वेशन का मान क्या बनेगा, दिए गए व्यंजक का मान क्या बनेगा। आप दोस्तों दिए गए व्यंजक का मान ज्ञात करने का प्रयास कीजिए, क्या बात बननी चाहिए। तो ये थर्टीन नंबर।
आ गई बात समझ में? सुनो, ट्वेंटी प्लस डिवीजन की जगह पे गुणा कर दीजिए, मल्टीप्लाई की जगह पे डिवाइड कर दीजिए, इतना सा काम कर देना पड़ेगा। बीस प्लस ये बन जाएगा तीन पंद्रह पैंतीस, पैंतीस में से पाँच घटाओगे तीस, सवाल का उत्तर बनेगा सी। बोडमास का नियम सवाल में अंकित होता है। आपको बेटा बोडमास का नियम लगाना आना ही चाहिए, बोडमास के नियम के बारे में सटीक जानकारी रहनी चाहिए। किन दो चिन्हों को आपस में बदलें कि इक्वेशन का मान पैंतीस हो जाए, इक्वेशन का मान पैंतीस हो जाए। ऑप्शन में आपको चीजें दी गई हैं, कह रहे कौन से दो साइन बदलूं कि इसका मान थर्टी फाइव हो जाए। दोस्तों आप ये जानते हैं सवाल में बोडमास का नियम तो लगेगा, लेकिन पाँच सौ उनतीस में तेईस का पूरा पूरा भाग जाता है, फाइव टू नाइन में तेईस का पूरा पूरा भाग जाता है, तो मेरे को लग रहा है डिवीजन के स्थान पे मल्टीप्लाई होना चाहिए, डिवीजन पे मल्टीप्लाई और मल्टीप्लाई पे डिवीजन। ऐसा क्यों सर? भैया मेरे को नंबर चाहिए बहुत छोटा पैंतीस, अगर मैं पाँच सौ उनतीस का तेईस से गुणा करूंगा तो वैसे रिजल्ट बहुत बड़ा बन जाएगा, इतना बड़ा नंबर चाहिए नहीं। मल्टीप्लाई और डिवाइड को चेंज करो, तेरह प्लस इक्यानवे माइनस तीन गुणा पाँच सौ उनतीस भाग तेईस, इक्यानवे और जोड़ दोगे एक सौ चार बनेगा माइनस तीन गुणा तेईस, एक सौ चार माइनस उनहत्तर करोगे सर थर्टी फाइव आपके सवाल का उत्तर बन जाएगा बी ऑप्शन। यही बात हमको देखनी है। बोडमास के नियम में दोस्तों डिवीजन हर पल आपकी सहायता करता है, डिवीजन पे आप लोग काम करा कीजिए, डिवीजन पे सवाल को बनाया कीजिए बेटा, करो ट्राई। छह व्यक्ति एक A B C D E F एक आयताकार मेज के चारों ओर केंद्र की ओर मुंह करके बैठे हैं, जरूरी नहीं इसी क्रम में। बच्चों छह लोग बैठे हैं, दो लोग बैठे हैं बड़ी लाइन पे, एक आदमी बैठा है छोटी लाइन पे, इस प्रकार इनकी जानकारी है। व्यक्ति कोई भी कोने पर नहीं बैठा, ठीक है। सी और एफ ए की ओर बैठे हैं, सी और एफ ए की ओर बैठे हैं। बेटा मान लो एक बार के लिए मैंने सी एफ ऐसा मान लिया, अभी क्लियर नहीं है, एफ इधर सी इधर भी आ सकता है, अभी पता नहीं है। एफ बी का पड़ोसी है, एफ बी का पड़ोसी है तो बी यहां आ सकता है।
बी ए के सामने बैठा है, ए को यहां मान लीजिए, ए डी के बाएं को दूसरा है, ए डी के बाएं को दूसरा है, तो डी के बाएं को दूसरा ए नहीं बन सकता बच्चे, डी के लेफ्ट में सेकंड पे ए नहीं बन सकता। इसका मतलब मैंने जो सी एफ अरेंज किया था वो मेरा सही नहीं है, हमें ये जानकारी ऐसी माननी चाहिए, ये एफ ये सी। अब देखो एफ बी का पड़ोसी है, बी के सामने ए बैठा है, यहाँ पे ए हो गया। ए डी के लेफ्ट में सेकंड है बच्चों, डी यहाँ बैठा है, डी के लेफ्ट में सेकंड पे ए आ गया। डी के बाईं और गिनने में, डी के बाईं और गिनने में ए और डी के बीच में कितने व्यक्ति बैठे हैं बच्चों? अगर मैं डी यहाँ मानूं, डी का राइट हैंड इधर लेफ्ट हैंड इधर, तो अगर मैं डी के लेफ्ट में काउंट करता हूं, अगर मैं डी के लेफ्ट में काउंट करता हूं तो ए और डी के बीच में केवल एक ही व्यक्ति बैठा है, ए और डी के बीच में केवल एक ही पर्सन बैठा है। Only one is the correct answer. ये दोस्तों इस सवाल की बात हो गई, ये दोस्तों इस क्वेश्चन की जानकारी हो गई। अब दोस्तों एक मिनट का समय है आपको हमारे इस ज़बरदस्त ऑफर के बारे में जानकारी देने का। प्यारे बच्चों, ये आपके लिए अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर 30 तारीख तक एक ज़बरदस्त ऑफर चल रहा है। अगर दोस्तों आप अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर किसी भी एग्जाम के लिए सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो तारीख 30 तक बच्चों एक ज़बरदस्त ऑफर चल रहा है, जिसमें आपको तीन साल का सब्सक्रिप्शन, थ्री इयर्स का सब्सक्रिप्शन केवल और केवल सैंतीस सौ सत्रह में मिल रहा है। भाई दो साल की फीस है थ्री सिक्स फोर फोर, तीन साल की थ्री सेवन वन सेवन है, तो केवल साठ सत्तर रुपये का डिफरेंस है। आप जाना बच्चों तीन साल पे, तीन साल के लिए सब्सक्राइब करोगे तो आप हमारे सारे batches, live classes, doubt classes, आप दोस्तों recorded batches, pdf, test series, notes सब एक्सेस कर पाओगे। पढ़ने का तुम्हें पूरा पैकेज मिल जाएगा केवल थ्री सेवन वन सेवन में। ऑफर केवल तीस तारीख तक है। Sumit Goyal Sir कोड का यूज करके इस अपॉर्चुनिटी का लाभ उठा लीजिएगा। सीजीएल 21 का बच्चों शानदार रिजल्ट हमारा रहा। 22 में आप लोग अपनी जॉब को सिक्योर कर पाएं। 27 अप्रैल से बच्चों आपके लिए नया बैच लेकर आए हैं एसएससी सीजीएल 2023 के एग्जाम के लिए। दोस्तों आप जो भी हमारे अपकमिंग बैचेज हैं सारे ज्वाइन कर पाएंगे अगर आप प्लेटफॉर्म पे सब्सक्राइब कर लेते हैं। इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के साथ अनलिमिटेड बच्चों क्लास पढ़ सकते हैं। जब तक आपका सब्सक्रिप्शन है आप हर क्लास को एक्सेस कर पाएंगे। तो बेटा सब्सक्राइब करने के लिए अभी अनअकैडमी एग्जाम्स में, सॉरी माफ कीजिए, अनअकैडमी ऐप पर एसएससी एग्जाम्स कैटेगरी में आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हैं। एक और बैच बच्चों आपके लिए विजय पथ बैच आ रहा है सीजीएल 2023 का, 27 अप्रैल से ये बैच आने वाला है। ये सारे बैच बच्चों अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर आपको अवेल करवाए जाते हैं। नोट्स एसएससी के एग्जाम के आपके लिए अवेलेबल हैं। नोट्स बच्चों आपको pdf सेक्शन अपडेट में मिल जाएंगे। सेल्फ स्टडी टैब में आप इन नोट्स को एक्सपीरियंस कर सकते हैं। ए वन कॉन्टेंट है बच्चों, ए वन चीज़ें हैं। तो प्यारे बच्चों आज ही आप लोग अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे सब्सक्राइब करके अल्टीमेट तैयारी अपनी कर सकते हैं। Sumit Goyal Sir कोड का यूज कर लीजिए और अनअकैडमी प्लस पर दोस्तों आज से ही अपनी पढ़ाई को शुरू कर दीजिएगा। बेटा आज के पेपर में 15 सवाल करेंगे, बाकी क्वेश्चन बेटा आपको नेक्स्ट क्लास में करवाए जाएंगे। आज के पेपर का बच्चों बहुत आसान लेवल था, हमने केवल 15 क्वेश्चन किए, बाकी आपको करवाएंगे अगली क्लास में। प्यारे बच्चों बहुत अच्छे प्रकार से अपनी तैयारी करते रहिएगा। एमटीएस के एग्जाम के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं, all the very best. Thank you दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। सब ख्याल रखिए अपना, टेक केयर।